Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए नया साल आने वाला है, बहुत सारे लोगों के कमेंट्स आते हैं हमने Fruit plant लगाने हैं तो हम कब लगाएँ। तो देखिए नया साल 2023 में अपने फल बगीचे को तैयार कीजिए बहुत अच्छे से। आपके यहाँ पे भी देखिए, मेरे यहाँ पर मैं अगर आपको दिखाऊं तो बहुत सारे वीडियोस मैं शेयर करती हूँ। इस समय भी देखिए कितनी अच्छी जो है मेरे यहाँ पर देखिए स्टार फ्रूट है, बहुत सारे लेमन लगे हुए हैं, बहुत सारे Fruit plant लगे हुए हैं, फोर्टी फाइव है। तो इस तरीके से आप भी अपना टेरेस पर, अपने छत पर एक फ्रूट गार्डन रेडी कर सकते हैं। तो मैं कुछ एक प्लांट आपके साथ शेयर करूंगी, उन्हें आप गमले में लगाइए, बहुत अच्छे से आपके यहाँ पर फ्रूट्स लगेंगे। तो मैं आज आपके साथ इस इस वीडियो में मैं आपके साथ जो है सिर्फ प्लांट ही शेयर करूंगी। नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी कि क्या क्या प्रिपरेशन भी आपको करनी है। तो देखिए वीडियोज़ इसलिए आप प्लीज़ कंटिन्यूस बने रहे। बीच बीच में थोड़ा सा मैंने आजकल वीडियो कम डाले थे तो मेरी तबीयत भी ठीक नहीं थी। तो देखिए ये जो मैं Fruit plant आपको दिखा रही हूँ ये है आम का। देखिए जब हम आम का पौधा खरीद रहे हैं तो फरवरी का मंथ बेस्ट है। उस समय जब आम का पौधा लाएंगे तो इस तरीके से बोर मिलेगी आपको। तो इसमें क्या होगा कि देखिए तो इसमें आप सोच रहे हैं कि इसमें भी अभी बोर आ रही है, तो ये ऑल टाइम मैंगो की वैरायटी है जो पूरे साल फ्रूट्स देता है। तो देखिए इसमें भी मेरे फ्रूट्स भी लगे हुए हैं और इस तरीके से इसमें बोर भी आई हुई है और भी इसमें फ्रूट्स भी लगे हुए हैं। तो ये वैरायटी है जिसमें क्या होगा कि जब आप फरवरी में आम्रपाली, दशहरी कोई भी वैरायटी लेकर आएंगे तो इस तरीके से आपको बोर मिलेगी। तो एक आपको आइडिया हो जाएगा कि हाँ आपके यहाँ पर फ्रूटिंग अब जाकर ही करेगा। तो जब भी आपको Fruit plant लें, दो रिक्वायरमेंट गमले के लिए आपको पूरी करनी पड़ेगी। एक तो आपको या तो आप ग्राफ्टेड प्लांट लें या एयर लेयरिंग से रेडी प्लांट लें। तो मैं मैंगो का प्लांट रेकमेंड करूंगी कि आप इसे गमले में लगाइए। मेरे पास दशहरी भी है और साथ में मेरा ये ऑल टाइम मैंगो की वैरायटी, इसके सभी वीडियोस मैंने शेयर किए हुए हैं, कैसे लगाया जाता है, मिट्टी कैसे प्रिपरेशन की जाती है, किस तरीके से पौधा ग्राफ्टेड ले रहे हैं तो क्या क्या सावधानियाँ आपको रखनी है, सभी वीडियोज़ आपको मेरे चैनल पर मिलेंगे। वीडियोज़ पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो सबसे पहले मैं कहूँगी कि आप आम लगाइए। आप सोच रहे हैं कि आम, बिल्कुल आम बिगनर्स भी लगा सकते हैं। मेरे छः साल के एक्सपीरियंस से मैं बता रही हूँ, आम का मुझे बहुत बेस्ट रिजल्ट मिला है। सिर्फ थोड़ी थोड़ी सावधानी आप रखें तो आप बेटर इसका रिजल्ट ले सकते हैं। देखिए एक प्लांट और भी है, मैं कुछ प्लांट आपके साथ शेयर करूँगी इसमें। देखिए आप ग्रेप वाइन भी लगाइए। अभी इस समय आप देख रहे हैं बिल्कुल ऐसी लग रही है जैसे मर गई, क्योंकि विंटर इसकी डोरमेंसी होती है। तो इसे आप लगाइए, इसे आप फरवरी में लगाइए। देखिए आपके यहाँ पर बहुत अच्छे से इसमें फल लगेंगे। मेरे यहाँ पर इसमें अब जनवरी के एंड में इसमें अच्छे से फिर से न्यू ग्रोथ स्टार्ट होगी और मैं इसको जब फीडिंग कराती हूँ वो सब भी वीडियोस फिर से आपके साथ शेयर करूँगी, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं जो प्लेलिस्ट में नहीं जाके चेक करते, तो उनके लिए मैं फिर से वीडियोज़ इसके शेयर करूँगी। तो ये देखिए इस तरीके से ये फिर से इसमें बाहर आएगी और कैसे इसके अंदर हम बाहर लेकर आएंगे ये सारा भी मैं शेयर करूँगी। तो ग्रेप वाइन को आप गमले में ज़रूर लगाइए, बहुत अच्छे फल लगते हैं इसमें। इसमें मेरी जो ब्लैक कलर की है और हर साल मुझे मीठे फल देती है।
और देखिए फ्रेंड्स, ये है चाइना ऑरेंज का प्लांट। कौन नहीं चाहता कि उसके यहाँ इस तरीके से फ्रूटिंग हो। और ये देखिए, मेरे पास एक्चुअल में इतने सारे Fruit plant है, फोर्टी फाइव के हो गए थे, तो मैंने इस प्लांट पर थोड़ा ध्यान नहीं दिया, बीच में से छोड़ दिया था इसको, तो इस पर फ्रूट्स नहीं आए। उसके बाद मैंने वीडियो शेयर किया था कि फ्रूटिंग नहीं हो रही है तो आप क्या करें ये, और उसके बाद का रिजल्ट देखिए, एक ब्रांच ऐसी नहीं होगी जिसमें फ्रूट्स नहीं लगा हुआ है। तो ये बहुत ईजी ईजी टू ग्रो है, कोई इतनी बीमारियाँ इस प्लांट को नहीं होती है, बहुत ईजी टू ग्रो हो जाता है, लुक वाइज बहुत खूबसूरत लगता है। ये देखिए आप, पूरी ब्रांचेस जो है इससे भरी हुई है। इसे आप ज़रूर लगाइए, काफ़ी बेटर इसका जो है आपको रिजल्ट मिलेगा, बहुत खूबसूरत लगता है। इसे आप एज ए लेमन यूज़ कर सकते हैं, इसकी आप बहुत सारी जेली वगैरह बनाई जाती हैं तो इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। बट इसकी खूबसूरती देखिए कितना खूबसूरत लगता है। तो ये प्लांट भी आप गमले में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये है स्टार फ्रूट, कितना ज़बरदस्त मेरे यहाँ फ्रूटिंग कर रहा है। जिन लोगों को लगता है कि हाँ उन्हें प्लांट लगाना है, जल्दी से फ्रूटिंग चाहिए, इस फरवरी आप लगा लीजिए, यानी कि 2023 की मैं बात कर रही हूँ, उसमें आप लगाइए। मई में 100% आपके यहाँ फ्रूटिंग हो जाएंगी। बस आपको इसके लिए प्लांट जो है ग्राफ्टेड लेना होगा, ये नहीं कि आप बीज से लगा हुआ पौधा लेंगे और आप सोच रहे हैं कि उसमें फ्रूटिंग हो जाए। तो इस तरीके की फ्रूटिंग आप ले सकते हैं। तो मैंने स्पेशली इसको रिकमेंड करती हूँ लोगों को। मुझे भी देखिए, जब मैंने Fruit plant लगाना स्टार्ट किया था तो एक मेरे व्यूवर्स ने मुझे रिकमेंड किया था कि मैं इसे लगाऊँ, मुझे बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये देखिए, बहुत ज़्यादा तो मात्रा में इसको खाया नहीं जाता, तो मेरी तो फैमिली की रिक्वायरमेंट से भी ज़्यादा इसमें प्रोडक्शन हो रहा है। काफ़ी मैं लोगों को दे भी चुकी हूँ, उसके बाद भी आप देखिए प्लांट पूरा भरा हुआ है। तो ये एक ऐसा प्लांट है, बहुत बहुत जल्दी फ्रूटिंग पर आता है, यानी कि आप बिगनर्स हैं तो आप इसे लाकर लगा दीजिए। जिस तरीके से मैंने सॉइल प्रिपरेशन बताया, फिर थोड़ी सी केयर कीजिए। हाँ, एक चीज़ मैं ज़रूर कहूँगी, आपके यहाँ सनलाइट आती है तभी आप इन प्लांट्स को लगाएं, वरना छः घंटे से कम की धूप में ये अच्छे से सक्सेसफुली नहीं लगते, फ्रूटिंग नहीं करेंगे। तो मैं स्टार फ्रूट के प्लांट को भी रिकमेंड करूँगी कि आप इसे गमले में ज़रूर ग्रो कीजिए। और देखिए फ्रेंड्स, ये अमरूद, अमरूद तो सभी जानते हैं, बहुत इजी टू ग्रो हो जाता है, बहुत आसानी से गमले में लग जाता है। ये प्लांट है मेरा अर्का किरण। आप इसमें और भी बहुत सारी वैरायटीज़ हैं, मैंने ये भी वीडियो शेयर किए हुए हैं कि कौन-कौन सी जो वैरायटी आप लगाएं। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे, हम काफ़ी हार्वेस्टिंग कर चुके हैं। और ये मुझे पर्सनली मेरे हस्बैंड को ये प्लांट बहुत पसंद है, क्योंकि इसका अमरूद उन्हें सबसे ज़्यादा पसंद आता है। ये पिंक कलर का है, अर्का किरण वैरायटी है। इसे आप गमले में लगाइए। इस तरीके से देखिए मैंने कंटेनर के अंदर जो है हाँ, इनको लगाया हुआ है। आप लगाइए, अमरूद का रिजल्ट आपको बहुत जल्दी मिलेगा। तीन से चार महीने बाद ही आपको इसका रिजल्ट मिल जाएगा, क्योंकि आप इसे फरवरी में लगाएंगे, मई तक आपके इसमें फ्लावरिंग भी स्टार्ट हो जाएगी। और फ्रेंड्स, अनार भी उन्हीं प्लांट्स में से एक है। देखिए कितनी बम्पर मेरे इसमें फ्रूटिंग हुई थी, सारी हार्वेस्टिंग करने के बाद फिर से इसमें देखिए कितनी ज़बरदस्त फ्लावरिंग हो रही है। ये देखिए, तो अनार का प्लांट है, उसे आप अच्छी किस्म का लगाइए, भगवा लगवाइए, किस्म थोड़ी सी अच्छी लेंगे तो देखिए आपको जो अनार है वो अच्छी क्वालिटी का मिलेगा। तो अनार का प्लांट प्लांट भी आप जो गमले में बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, अंजीर भी आप ज़रूर एक जो है प्लांट ग्रो कीजिए। अंजीर भी आपके यहाँ गमले में बहुत, देखिए मैंने भी डायना वैरायटी लगाई है, अभी रिसेंटली लगाया था, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। तो ये देखिए, तो इसके प्लांट को भी मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि इसे गमले में आप ज़रूर ग्रो कीजिए। मैं कुछ प्लांट्स आपको बता रही हूँ, उनमें से देखिए आप कोई से भी प्लांट लगा लीजिए। ऐसे नहीं कि आप, मैंने आपको आठ से दस प्लांट बताए तो आप सबके सब प्लांट एक साथ ले आएँ और उन्हें लगा दें, ऐसी गलती भी ना करें। स्टार्टिंग दो से पाँच से ऐसे ही Fruit plant से करें, लेकिन फरवरी बेस्ट टाइम है, इसमें आप अपने प्लांट का कलेक्शन स्टार्ट कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, नींबू तो एक ऐसा पौधा है जिसे आप ज़रूर ग्रो कीजिए, बहुत अच्छा आपको रिजल्ट देगा। यानी कि ये पूरे टाइम आपके गार्डन में आपके यहाँ इस तरीके से इसमें नींबू लगे रहेंगे। ये देखिए, तो नींबू का पौधा भी आप गमले में ज़रूर ग्रो कीजिए। और देखिए फ्रेंड्स, ये एप्पल बेर का प्लांट है, इसे तो आप गमले में बिल्कुल लगाइए हंड्रेड परसेंट। मैंने तो जब इसे लगाया था, चार से पाँच साल हो चुके हैं मेरे पास। और ये देखिए, साल दर साल मैं एक चीज़ नोटिस और कर रही हूँ, मेरे फ्रूट का साइज़ का वेट भी बढ़ रहा है इसमें। देखिए, ये देखिए, अभी मैं इसलिए नहीं तोड़ रही हूँ क्योंकि मुझे खांसी हो रही है, तो मैं <laughs> अभी इन्हें थोड़ा छोड़ रही हूँ प्लांट के अंदर। ये हालाँकि पूरी तरह मैच्योर हो चुके हैं हार्वेस्टिंग के लिए। आप ये देखिए, पूरी ब्रांचेस जो हैं इसकी भरी हुई, पूरी मेरी ब्रांच नीचे गिर गई है। ये देखिए, तो एप्पल बेर के प्लांट को भी आप गमले में ज़रूर ग्रो कीजिए। देखिए, मैं मोस्टली सारे प्लांट वही बताऊंगी जो बहुत जल्दी से ग्रो हो जाएंगे और आपको फ्रूटिंग देंगे। और देखिए फ्रेंड्स, मैं तो संतरे के प्लांट के लिए भी कहूँगी, क्योंकि जब मैंने इसे लगाया था तो मुझे लगाने के पाँच छः महीने बाद ही इसके अंदर से फ्रूट्स मिलने स्टार्ट हो गए थे। तो ऑरेंज का प्लांट भी आप गमले में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। देखिए, हालांकि अभी मैंने बहुत सारे, आजकल मैं नए नए थोड़े से काम करती हूँ। मैंने जिस तरीके से केसर लगाया और केसर भी मेरे यहाँ पर लग गया और मैंने काफ़ी सारे वीडियोस भी उसके शेयर किए हैं। इसी तरीके से मैंने ये वाटर एप्पल का प्लांट भी लगाया, तो ये अभी हालांकि मैंने लगाया है, तो देखती हूँ इसका मेरे यहाँ क्या रिजल्ट रहता है, तब मैं आपके साथ इसके वीडियोज़ भी सारे शेयर करूँगी। ये भी मैंने जो प्लांट्स आपको बताया अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के आधार पर बताए कि मेरे यहाँ पर ये काफ़ी अच्छी फ्रूटिंग करते हैं। तो अगर इस तरीके से आप अपने एक न्यू ईयर में कलेक्शन अपने प्लांट्स का इकट्ठा कर सकते हैं। वीडियोस पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.